हेलो एवरीवन, सुबह उठते ही दिमाग में यही आता है नाश्ता क्या बनाएं। तो आज मैं लेके आई हूँ बिल्कुल नए तरीके का नाश्ता, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में हम डेढ़ कप पानी डालेंगे। पानी के साथ ही नमक डालना है आधी चम्मच, और आधी चम्मच हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे। उसके बाद हमें इसमें चावल का आटा डालना है एक कप। हमने डेढ़ कप पानी डाला था तो एक कप हम चावल का आटा डालेंगे। उसके बाद मिला देंगे, इसे पकने देंगे पाँच मिनट के लिए। जैसे जैसे हम पकाते जाएंगे ये गाढ़ा होता जाएगा, ये एक डो फॉर्म में आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके का। अब इसे मैंने प्लेट में निकाल दिया है। थोड़ा फैला देंगे जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा। अब इसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। तो जिसमें मैंने बॉईल किया हुआ दो आलू लिया है, जिसे मैंने मैश करके रखा हुआ था। उसके बाद हम इसमें अदरक डाल देंगे छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ। साथ में ही हरी मिर्च भी डाल देंगे, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में काटा हुआ है। उसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को भी मैंने छोटा काटा हुआ है। साथ में ही शिमला मिर्च डाल देंगे। आप अपने हिसाब से और सब्जियां भी इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हरा धनिया डाल देंगे, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। उसके बाद इसमें आधी चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप चाहो तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और साथ में ही काला नमक डालेंगे और रोस्ट किया हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। उसके बाद इसे अच्छे से हाथों से मिला देंगे, मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है, आप कभी भी इसे बना सकते हैं। ये तैयार हो गया है। तो साथ में मैंने ब्रेड क्रम्स लिए हैं, उसके ऊपर से मैंने हरा धनिया और लाल मिर्च डाली हुई है और नमक डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिला देंगे एक बार। उसके बाद जो हमने आलू और चावल के आटे का मिक्सचर बना के रखा हुआ है, उसमें से ऐसे एक थोड़ा सा हिस्सा लेना है और इसे रोटी की तरह ऐसी लोई बनानी है। ऊपर से थोड़ा प्रेस कर देंगे। मैं ट्रायंगल शेप में बनाऊंगी तो उसी हिसाब से आप भी ऐसे बनाइए हाथों से। तो अब उसके ऊपर से हम ये ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। ऐसे ही सारे ब्रेकफास्ट तैयार करने हैं। ऐसी यूनिक रेसिपी आपने आज तक कभी नहीं देखी होगी, तो आप देखिए और ज़रूर बनाइएगा। ये सारे मैंने ब्रेकफास्ट तैयार कर लिए हैं। अब इनको हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए दो तीन चम्मच तेल को हम एक पैन में डालेंगे। तेल को गर्म होने देंगे। उसके बाद हम एक एक करके सारे नाश्ते इसमें डालेंगे और फ्राई होने देंगे। पाँच मिनट के लिए हम इसे फ्राई होने देंगे। उसके बाद पलट देंगे। इस रेसिपी को आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए भी बना सकते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है।
तो सारे ब्रेकफास्ट को मैंने पलट दिया है। अब दोबारा से हम इस तरफ़ भी पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर दिख रहा है। हमारे सारे ब्रेकफास्ट तैयार हो गए हैं। अब इनको हम एक एक करके निकाल देंगे। ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है। आप ब्रेकफास्ट या स्नैक्स में कभी भी इसे बना सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। Thank you.